नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को मालूम है एम पी एन एच एम के थ्रू स्टाफ नर्सेज और फार्मासिस्ट की वैकेंसीज यहाँ पे रिलीज़ की गई थी। 1222 पदों पे सरकारी भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया था और 30 मई 2022 इस डेट तक आप लोगों ने ऑनलाइन आवेदन किया। और दोस्तों, इसके बाद अभी हाल ही में एक और अपडेट आप लोगों को प्रोवाइड कराया गया कि स्टाफ नर्स वाले जितने भी कैंडिडेट हैं आपके एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। आप सभी लोग अपना अपना एडमिट कार्ड इसमें चेक कर लें। एग्ज़ाम के डेट, टाइमिंग और प्लेस क्या है, ये सारी जानकारी आप लोगों को एडमिट कार्ड में दे दी गई। और इसके लिए एक वीडियो ऑलरेडी मैं आपको यहाँ पे कवर कर चुका हूँ कि किस तरीके से आप लोग अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे और एडमिट कार्ड के साथ क्या-क्या चीज़ें आप लोगों को अपने एग्ज़ाम सेंटर में आपको कैरी करके ले जाना है, ये जानकारी जो है मैंने ऑलरेडी वीडियो में डिस्कस कर ली। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपको वीडियो के मिल जाएगी, आप चाहें तो वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों, इसी से संबंधित एक और जानकारी अब आपको यहाँ पे दे दी गई, देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है ऑनलाइन रिटन मॉक टेस्ट। दोस्तों, मॉक टेस्ट की लिंक आप लोगों को प्रोवाइड करा दी गई है। और ऐसा करने का दोस्तों पर्पस यहाँ पे क्या है कि जो भी candidates first time online exam देने जा रहे हैं तो आप सभी लोग घर बैठे-बैठे सबसे पहले प्रैक्टिस कर सकते हैं कि किस तरीके से आप लोगों को कंप्यूटर की स्क्रीन पे आपको आगे की चीज़ें आपको नज़र आने वाली हैं। तो एक मॉक टेस्ट हम लोग कह सकते हैं डमी टेस्ट आप लोगों को यहाँ पे दिया जा रहा। आप लोगों को घर बैठे-बैठे सबसे पहले प्रैक्टिस कर लेनी है कि किस तरीके से आप लोग आंसर्स को चूज़ करेंगे और आपको ये पूरी जानकारी इस वीडियो में मिल जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए लिखा भी हुआ है 28 जुलाई 2022 ऑनलाइन रिटन मॉक टेस्ट। तो डायरेक्टली मैं इसको आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों देखिए जैसे इस पर मैंने यहाँ पे क्लिक किया, लिखा हुआ है click here to get credentials, this mock test is only for candidate practice purpose. तो आप लोग जो है घर बैठे प्रैक्टिस कर लें किस तरीके से आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे आपको अपने आंसर्स को मार्क करना है। और यहाँ पे दोस्तों देखिए लिखा है click here to get login credentials. तो इस पर मैं यहाँ पे एक बार यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों देखिए जैसे इस पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे मुझे रोल नंबर मिल गया, यहाँ पे मुझे पासवर्ड मिल गया, यहाँ पे मुझे पिन भी दे दिया गया। और यहाँ पे दोस्तों देखिए लिखा है स्टार्ट एग्ज़ाम, तो इस पे यहाँ पे क्लिक कर देना है और ये जो जानकारी है यहाँ पे इसको फिल करनी होगी। तो दोस्तों इस पर डायरेक्टली मैं स्टार्ट एग्ज़ाम पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे यहाँ पे इस पे मैंने क्लिक किया, आगे का पेज यहाँ पे ओपन हो गया। रोल नंबर मुझे यहाँ पे फिल करना होगा, पासवर्ड मुझे यहाँ पे फिल करना होगा और पिन यहाँ पे दिया गया तो ये भी मुझे फिल करना होगा। तो रोल नंबर मैं सबसे पहले यहाँ पे फिल कर देता हूँ। रोल नंबर मुझे क्या दिया था, सबसे पहले दोस्तों लिखा था एन फिर उसके बाद था एच, फिर उसके बाद था एम। तो एन एच एम जो है यहाँ पे सबसे पहले टाइप होगा और कहीं भी दोस्तों स्पेस नहीं आएगा, तो मैंने यहाँ पे स्पेस दे दिया था। तो फिर एन एच एम के बाद फिर नंबर था, तो नंबर क्या था, N H M roll number two double zero seven eight five. तो ये पूरा नंबर था। और इसके बाद दोस्तों देखिए आप लोगों को यहाँ पे लिखा है पासवर्ड, तो पासवर्ड की जगह आप लोग यहाँ पे क्या फिल करेंगे, वन टू थ्री फोर। तो ये आप लोगों को लॉगिन डिटेल्स वहाँ पे दे दी जाएंगी, कोई भी घबराने वाली बात नहीं है। यहाँ पे आपको सिर्फ समझाने के लिए ये आपको डमी, अ, रोल नंबर दिया गया, डमी पासवर्ड दिया गया और डमी पिन कोड आप लोगों को दिया गया। पिन यहाँ पे क्या था, डबल वन डबल वन। तो ये आपको वहाँ पे एग्जामिनेशन हॉल में आपको जो भी आपके टीचर्स हैं वो आपको फिल करके उसमें बता देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए लिखा है लॉगिन करने को, तो उस पर मैं यहाँ पे लॉगिन कर देता हूँ। देखिए अभी ऑथेंटिकेशन फेल्ड है, कोई ना कोई जानकारी इसमें मैंने यहाँ पे गलत फिल कर दी, तो उसमें को मैं यहाँ पे चेक कर लेता हूँ। तो दोस्तों जो इन्फॉर्मेशन मैंने गलत फिल की थी वो मैंने इसको यहाँ पे सही कर दी और यहाँ पे लिखा है लॉगिन करने को, तो उसको मैं आपको लॉगिन कर देता हूँ। तो दोस्तों देखिए कुछ इस तरीके से ये प्रोसेसिंग चालू हो गई है और यहाँ पे आप लोगों को देखिए क्या लिखा है, वेलकम पेज. तो ये वेलकम पेज आप लोगों को दे दिया गया और इसमें आप लोगों की आपकी फ़ोटो आएगी वहाँ पे नज़र, आपका रोल नंबर नज़र आएगा, आपका नाम, तो ये कुछ बेसिक जानकारी मिलेगी। और सबसे लास्ट में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है नेक्स्ट, तो इस पर आपको एक बार यहाँ पे क्लिक कर देना है। इस तरीके से थोड़ी सी प्रोसेसिंग होगी। फिर इसके बाद दोस्तों आपको इंस्ट्रक्शन का पेज मिल जाएगा। तो इंस्ट्रक्शन में जितने भी निर्देश हैं, कितने सवाल आपको पूछे जा रहे हैं, कितने आपको ड्यूरेशन मिलेगा, मीन्स आपको परीक्षा की अवधि कितनी है, तो ये कुछ बेसिक निर्देश हैं वो आप लोगों को इसमें यहाँ पे मिल जाएंगे। फिर दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे देखिए नेक्स्ट का ऑप्शन आपको दिया जा रहा और इस पे दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो ये नेक्स्ट का ऑप्शन जैसे इस पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया, इस तरीके से आप लोगों को एक और यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे सबसे आखिरी में लिखा भी हुआ है नेक्स्ट, तो यहाँ पे मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए एक और बार मुझे यहाँ पे इसको नेक्स्ट करना होगा। यहाँ पे लिखा है please agree to the rules and regulation, तो यहाँ पे देखिए एग्री करना है, चेक बॉक्स आप लोगों को यहाँ पे दिया है जिस पे मैंने यहाँ पे ध्यान नहीं दिया। तो यहाँ पे चेक बॉक्स दिया है, कहाँ पे दिया है, तो सबसे नीचे की तरफ चेक बॉक्स दिया था, इस पर मैंने क्लिक कर दिया और फाइनली जो है नेक्स्ट का ये जो ऑप्शन आपको दिया जा रहा है इस पर मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों देखिए प्रोसेसिंग कुछ इस तरीके से हो रही है और यहाँ पे पूरा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। N H M staff nurse mock test अगस्त 2022, स्टार्ट डेट दे दी गई, टाइमिंग्स दे दी गई, लैंग्वेज दे दी गई। तो आप लोग जो है लैंग्वेज सिलेक्ट कर सकते हैं। आप लोग हिंदी लैंग्वेज में देना चाहते हैं तो हिंदी लैंग्वेज में, इंग्लिश लैंग्वेज में देना चाहते हैं तो इंग्लिश लैंग्वेज में आप लोग यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए लिखा है स्टार्ट एग्ज़ाम, तो इस पर आप लोग यहाँ पे क्लिक कर दें।
और जैसे इस पर आप लोग क्लिक करेंगे आपका जो है एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा। क्या क्या चीज़ें आपको आपके स्क्रीन पर नज़र आएगी आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दे दिए गए, ये चार ऑप्शन है और ये सवाल है और सवाल को यहाँ पे इंग्लिश में लिखा है, यहाँ पे हिंदी में लिखा है। आप लोग इसको ए प्लस में जूम कर सकते हैं और इसको यहाँ पे छोटा भी कर सकते हैं, तो ये आपकी मर्ज़ी के मुताबिक रहेगा। यहाँ पे देख सकते हैं ये क्वेश्चन की प्लेट है, सारे सौ सवाल आप लोगों को यहाँ पे दिखाई दे जाएंगे। आप लोग चाहें किसी भी सवाल पे क्लिक कर सकते हैं, आपका वो वाला सवाल ओपन हो जाएगा। सबसे ऊपर की तरफ देख पा रहे हैं यहाँ पे लिखा है डेट, तो डेट दे दी जाएगी और साथ ही साथ टाइम रिमेनिंग, तो कितना टाइम आप लोगों का बचा है, तो दो घंटे का एग्ज़ाम रहता है, तो देखिए एक घंटा फिफ्टी नाइन मिनट जो है अब यहाँ पे बाकी है। तो ऐसे ऐसे करके ये कम होता जाएगा और आपका एग्ज़ाम जो है कंप्लीट हो जाएगा और सबमिट आपका ये हो जाएगा। और फिर दोस्तों आप लोग कैसे इसको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि देखिए झारखंड में वर्तमान कितने नगर हैं, तो यहाँ पे सवाल पूछ लेगा कि झारखंड में कितने यहाँ पे नगर हैं, तो यहाँ पे चार ऑप्शन दे दिए गए हैं। कौन सा ऑप्शन मान के चलते हैं एक सौ बावन है, ऑप्शन नंबर बी है। तो कैसे आप लोग उसको सेलेक्ट करेंगे, आप लोगों को यहाँ पे इस पर क्लिक कर देना होगा। तो इस पर मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया और यहाँ पे दोस्तों देखिए लिखा हुआ है नेक्स्ट, तो जैसे इस पर आप लोग नेक्स्ट कर देंगे ये वाला जो सवाल है ये यहाँ पे ये कंप्लीट हो जाएगा और इसका आंसर आप लोगों का मार्क हो जाएगा। तो इस पर मैं दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट कर देता हूँ। तो दोस्तों देखिए नेक्स्ट कर दिया और अगला सवाल यहाँ पे आ गया और पहला जो सवाल है देखिए ये ग्रीन आप लोगों को नज़र आ गया। तो सारे सवाल आप लोगों को ग्रीन होते जाएंगे जैसे जैसे आप लोग नेक्स्ट करते जाएंगे, सिलेक्ट करते जाएंगे ऑप्शन, और आप लोग ऑप्शंस को सिलेक्ट करते जाएं और नेक्स्ट करते जाएं, आपके जो सवाल है यहाँ पे सबमिट हो जाएगा और लास्ट में जो आप लोगों का टाइम जो है कंप्लीट हो जाएगा, दो घंटा अपने आप आपका यहाँ पे एग्ज़ाम सबमिट हो जाएगा। और जैसे कि देखिए अभी तीन सवाल हम लोग ने यहाँ पे सॉल्व किए, तो तीन यहाँ पे तीन परसेंट आ गया, ऐसा ऐसे करके यहाँ पे सौ परसेंट यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों इसी तरीके से आप लोग घर बैठे बैठे आप लोग जो है अपना यहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हैं, किस तरीके से आप लोग एग्ज़ाम में कंप्यूटर स्क्रीन के सामने आप लोगों को आंसर्स को मार्क करना है। और दोस्तों यदि आपको लगता है कि कोई भी सवाल आपका गलत यहाँ पे फिल हो गया, इसका आंसर आप लोगों ने गलत यहाँ पे मार्क कर दिया, मान के चलते हैं दूसरे नंबर का सवाल हमारा यहाँ पे इसका आंसर गलत है, तो मैंने इस पर दूसरे पे यहाँ पे क्लिक किया, तो देखिए दूसरा सवाल यहाँ पे आ गया और इसको क्लियर करना है। मुझे लग रहा है कि ऑप्शन नंबर बी ना होके ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी है, तो यहाँ पे दोस्तों देखिए ऑप्शन दिया गया क्लियर रिस्पॉन्स, तो उस पर मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसे इस पर मैंने यहाँ पे क्लिक किया, वो यहाँ पे जो ऑप्शन मैंने सेलेक्ट किया था ये क्लियर हो गया और अब मैं आपको राइट आंसर इस पर यहाँ पे फिल कर देता हूँ। तो ऑप्शन नंबर डी मैंने यहाँ पे इस पर फिल कर दिया और यहाँ पे इसको नेक्स्ट कर दिया। तो नेक्स्ट करने के बाद अब दोस्तों देखिए यहाँ पे सेकंड नंबर का जो सवाल था अब जो है इसका आंसर यहाँ पे निकल के आ गया है और ये यहाँ पे सेव हो गया। तो कुछ इसी तरीके से आप लोग घर बैठे बैठे आप लोग जो है प्रैक्टिस कर लें। ये डमी टेस्ट आप लोगों को प्रोवाइड कराया जा रहा। एग्ज़ाम में आप लोग जो है इसी तरीके से आंसर्स को मार्क करेंगे। ये अपडेट कैसा लगा पूरी जानकारी मैंने यहाँ पे कवर की। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, कोई भी जानकारी अब आपसे ना छूटे तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक करें। एमपी स्टाफ नर्स हर इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे भी पाते रहते। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.